पुलिस की मदद से खड़ा गाउं में सरकारी जमीन पर अवैट कबसों के खिलाओ बड़ी कारुआवाही की है वनविभागी टीम पुलिस के साथ आज खड़ा गाउ पहुंचे खड़ा गाउं के धरंपाल वन रामपाल ने एक भीगा सरकारी जमीन पर अपना कबसा चमाया ह सरकारी जमीन पर उन्होंने कबजा करने के लिए पश्यू शालाएं भी बनाई थी वनवे भाग को जब इसकी शिकायत मिली तो भी भाग ने इस पर कार्रेवही करने शुरू कर दी बिटकार्ट के लाज श्रन ने बताये कि उनके पास खड़ा गाउं में सरकारी जमीन पर खादूर सिंग आरो संग्रा विद्या सागर के नेत्रित्व में वन विभाग की टीम मंगलबार को खड़ा गाउं पहुची और जिस सरकारी जमेन पर धनमपाल वर रामपाल ने कबजा किया था उस पर बनाई गई गई गाउश्वालाओं को गिरा दिया गया और इन दोनो से अवैद कबजे को छुडाद दिया किया एलाज चंद वन रक्षक हरिपूरदार वन परी सर हमें काफी समय से शिकायते मिल रही थी कि आरक्षीत वन दिवड़ी खड़ा में कुछ लोगों द्वारा अवैद कबजे किये गए हैं वैसे तो यह कबजे लगबग 30-40 साल में आये हैं और भी भाग निस पर फिर कारवाई शुरू की है और आज 2022 में इस पर बेदेखली क्यादेश पारी किये गए थे तीन केश थे रामलाल जी रनबीर और धरमपाल जी तो ये तीन जगा उन्होंने तीन लोग थे और दो स्पोटेव थी जहां पर उन्होंने एक अन्देही के लिए अपलाई किया गया फिर कुछ लोगों ने अब्जेक्शन भी किये उसके बाद फिर इनके ओर्डर पास हुए और आज फिर बन परिशेत अधिकारी संगडा की अगवाई में कारवाई पूरी तरसे अमल मिलाई गी उनकी और से हमें बिलकुल पूरी तर अधार से देपांशू शर्माक्यवे पूर्ड हिमाचल के सबसे बड़ी ऑटो डिलर्शिप गोईल मोटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर सोलन शिमला सिर्मा और और की नौर में चाहिए सेल्स एक्जीक्यूटिव सर्विस एक्जीक्यूटिव फिल्ड एक्जीक्य झाहिए